दोस्तों एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel S K study point and Mathlogia में। आज जो हम डिस्कस करेंगे वो रहेगा TRIGONOMETRY. टेन मिनट्स के अंदर ट्वेंटी QUESTIONS का हलवा बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी सीरीज़ को। इस सीरीज़ में TRIGONOMETRY के बेस्ड नॉर्मल से नॉर्मल छोटे से छोटे QUESTIONS होंगे जो कि RDSHARMA से लिए गए होंगे। RDSHARMA की EXERCISE six पॉइंट वन से बिलोंग करेंगे सारे QUESTIONS. तो स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्या क्या बोल रहा है कि one minus cos square theta और cosec square theta is equal to one proof करना है। तो सिंपल सा फंडा आपको लेना है, taking L H S. Okay, जब आप एल एच एस ले लेंगे तो ये वाला पार्ट आपके सामने मिलेगा। हम जानते हैं one minus cos square theta जो होता है वो होता है साइन स्क्वायर ए, और ये जो होता है वो होता है one upon sine square A. Okay, sine से साइन कैंसिल आउट होगा, आपको वन मिलेगा, ये आर एच एस रहेगा, यानी कि पहले ही साइड ये वन क्वेश्चन आपका हो चुका है। आप देखेंगे one plus cot square x जो होता है, one plus cot square A जो होता है वो होता है cosec square A, cosec square A होता है, ये होता है साइन स्क्वायर ए। ये आइडेंटिटी आपको याद करनी पड़ेगी। ये होता है one upon sine square A, one upon sine square A into sine A, ये हो गया। साइन से साइन कैंसिल आउट होगा तो आपका वन आंसर आएगा। तो ये भी आपका क्वेश्चन प्रूव हो गया। ओके, क्वेश्चन नंबर से थर्ड की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड देख पा रहे होंगे आप। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको ये पार्ट पार्ट मिला है। तो इस वाले पार्ट में आपको करना ये है कि देखिए इस दोनों पार्टों को सॉल्व करेंगे तो आपको ये मिलेगा टेन स्क्वायर थीटा और cos square theta is equal to one minus cos square theta is equal to होता है साइन स्क्वायर थीटा। क्या होता है? Sine square theta. Okay, तो देखिए टेन स्क्वायर थीटा यहाँ पर आपके सामने होगा, यहाँ वन अपॉन साइन स्क्वायर, ये sine square theta upon cos square theta हो जाएगा, और यहाँ पर ये हो गया टेन स्क्वायर थीटा और यहाँ पर भी टेन स्क्वायर थीटा, यानी कि दोनों साइड इक्वल हैं, तो ये भी क्वेश्चन प्रूव। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आपको कोसेक थीटा है, कोसेक थीटा से आपको कुछ नहीं कहना है, यानी कोसेक थीटा ही रहेगा। यहाँ पर आप देखेंगे one minus sine square theta होता है आपका, one minus cos square theta होता है sine square A. Okay, sine square theta जो होगा, सॉरी थीटा है यहाँ पे, थीटा लिखेंगे तो कोसेक थीटा यहाँ पर लिखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा साइन थीटा। ओके, तो ये दोनों कैंसिल आउट होंगे, आपका वन आ जाएगा। ये साइन अंडर रूट से बाहर निकालूंगा तो साइन आएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, देखिए ये क्या कह रहा है। यहाँ पर है आपके सामने क्या, sec square theta minus one, sec square theta minus one, तो आपके सामने जो वैल्यू मिलेगी वो रहेगी टेन स्क्वायर थीटा। ओके, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे cosec square theta minus one, cosec square theta minus one, तो आपके सामने यहाँ पर क्या वैल्यू मिलेगी, कॉट स्क्वायर थीटा। ठीक है, टेन से कॉट कटेगा तो क्या आएगा वन। इस तरीके से भी कर सकते हैं। इस और दूसरा तरीका मैं आपको बता दूं, इस वाले आए इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, one upon cos square theta minus one, तो इस वाले पार्ट को ऐसे लिख सकते हैं और इस वाले पार्ट को लिख सकते हैं one sine square theta minus one, ये हो गया। यहाँ पर मिलेगा one minus cos square theta और थीटा, ठीक है, कॉस स्क्वायर थीटा, ये वाली वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ पर जो मिलेगा वो होगा one minus sine square theta upon sine square theta. Clear. तो ऊपर जो होगा वो साइन स्क्वायर थीटा, ये होगा कॉस स्क्वायर थीटा, दोनों उल्टे हो जाएंगे तो साइन अपॉन कॉस टेन होता है और cos upon on sine cot होता है, तो दोनों कैंसिल आउट होंगे। आपका यहाँ पर वैल्यू जो आएगा वो होगा आपका वन। देखिए sine square theta upon cos square theta into cos square theta upon sine square theta, ये इससे कैंसिल आउट होगा, ये इससे कैंसिल आउट होगा, यानी कि वन आपका आंसर आएगा। दोनों तरीके से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। ओके, यहाँ पर देख लेते हैं, इस वाली वैल्यू को देखते हैं, इसका मल्टीप्लाई जब मैं इसके साथ करूँगा, इसका मल्टीप्लाई जब मैं इसके साथ करूँगा तो यहाँ पर जो वैल्यू मिलेगी मुझे क्या मिल जाएगी, ये टेन स्क्वायर। पर आपको इस तरीके से नहीं करना है, तो आपको करना क्या है, इसे खोल लूँगा sine theta upon cos theta में। ओके, जब ये कॉट हो जाएगा तो कॉट खुल सकता है cos theta upon sine theta में। क्लियर। जब ये वाली बात हो गई, दोनों का एल सी एम लिया आपको तो कॉस थीटा यहाँ पर मिलेगा, साइन थीटा यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा sine square theta plus cos square theta, ऊपर वाली वैल्यू वन होती है, ये हो जाएगा कॉस थीटा साइन थीटा, तो cos theta one upon cos theta होता है सेक थीटा और वन अपॉन साइन थीटा होता है कोसेक थीटा। ओके, तो ये दोनों वैल्यू, ये आर एच एस प्रूव। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven. Question number seven आपके पास है, यानी कि ये वाली value cos theta one minus sine theta. देखिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूंगा अपोजिट साइन से, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस साइन थीटा और यहाँ पर हो जाएगा प्लस साइन थीटा। ओके, तो ये वाली ये वाली वैल्यू जो मिलेगी वो रहेगी cos theta one plus sine theta और ये वाली जो होगी one minus sine square theta. ठीक है, तो यहाँ पर आएगा cos theta one plus sine theta और यहाँ पर हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, यानी कि कॉस स्क्वायर थीटा, कॉस से कॉस कैंसिल आउट होगा, तो यही वैल्यू आपकी प्रूव करनी थी। ओके, ये वाली वैल्यू ही आपको प्रूव करनी थी, ये हो गया। देखिए सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है भाई, do yourself, same question है, do yourself, same इसी के तरीके से है। ओके, ये आपको खुद करना है। क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ में क्या है, cos square theta, cos square A sorry, और यहाँ पर वन प्लस कॉस ये होगा तो ये हो जाएगा आपका टेन, नहीं सॉरी साइन होगा, कॉट है ना ये, तो कॉट को आप लिख सकते हैं वन प्लस कॉट, कॉट और कोसेक, कोसेक होगा सर, क्या होगा कोसेक, तो कोसेक स्क्वायर ए लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कोसेक स्क्वायर ए, और ये आपका वन है ही है, तो यहाँ पर हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए और वन अपॉन कोसेक स्क्वायर होता है साइन स्क्वायर ए, क्या होगा साइन स्क्वायर ए, तो ये तो होता है वन, तो ये वन हो गया प्रूफ। ठीक है, यहाँ पर देख लें, ये हो गया sine square A, same question है, सेम क्वेश्चन है, ये होगा वन अपॉन, ये हो जाएगा क्या सेक स्क्वायर ए, क्या हो जाएगा सेक स्क्वायर ए, तो जब ये वन अपॉन सेक स्क्वायर हो जाएगा, ये साइन है, तो यहाँ पर हो जाएगा sine square A plus cos square A, cos square A, तो ये भी वन होता है, ये भी प्रूफ।
क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है, देखिए यहाँ पर आपको करना यह है, इसके कॉन्जुगेट से इसके अंदर मल्टीप्लाई कर देना है। मैं डायरेक्टली लिखते रहा हूँ, जब मैं इसका मल्टीप्लाई इसके अंदर करूँगा तो प्लस का मल्टीप्लाई करूँगा तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए। ओके, यहाँ पर हो जाएगा वन, सॉरी ये हो जाएगा वन माइनस का होल स्क्वायर आ जाएगा, आ जाएगा होल स्क्वायर, और यहाँ पर हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए। ओके, ये वाली वैल्यू मिलेगी। जब ये वाली वैल्यू मिल जाएगी तो ऊपर क्या रहेगा, वन माइनस कॉस ए का होल स्क्वायर, ठीक, और नीचे जो होगा वो होगा साइन स्क्वायर ए। जब मैं दोनों से ऊपर होल स्क्वायर लगा लूँगा इस तरीके से, तो ये वाली ये वो वैल्यू मिलेगी वो रहेगी cos A upon sine A का होल स्क्वायर से ये रूट हट जाएगा। ठीक है, जब ये रूट हटेगा तो आपको वैल्यू मिलेगी one upon sine A minus cos A upon sine A. Okay, तो जो आंसर रहेगा वो रहेगा कोसेक ए, कोसेक ए कह लीजिए या थीटा कह लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कोसेक ए और कॉट ए। क्लियर, आप ए की जगह थीटा लगा सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन में थीटा अवेलेबल है, तो ये आंसर रहेगा। ओके, देख लेते हैं, ये क्वेश्चन मैं प्रीवियस करा चुका हूँ आपको, ये आप खुद करिएगा, सेम क्वेश्चन है। यहाँ पर करना यह है कि कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करना है और then उसे सॉल्व करना है। Do yourself, do yourself. Okay, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं उसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सिमिलर क्वेश्चन है भाई, ये प्रीवियस क्वेश्चन ग्यारहवां क्वेश्चन जो है प्रीवियस है, शायद यही क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर, सॉरी भाई इसमें थर्टीन फोर्टीन नहीं दिए गए, कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं यहाँ पे देख लेता हूँ फिफ्टीन क्वेश्चन को देख लेता हूँ। फिफ्टीन क्वेश्चन में क्या है आपके सामने, फिफ्टीन क्वेश्चन में ये है कि इस वाले पार्ट को आपको सॉल्व करना है। ठीक है, तो देख लेते हैं, ये होगा one upon sine theta plus sine theta. Okay, ये ब्रैकेट यहाँ पर होगा वन अपॉन साइन और यहाँ पर माइनस साइन थीटा। ओके, ये प्रूव करना है, ये ये लाना है हमें पार्ट। हमने क्या किया, यहाँ पर one plus sine square theta upon sine theta, ये वाला पार्ट को एक्सपेंड कर लिया है। अब इस वाले पार्ट को एक्सपेंड करेंगे, one minus sine square theta upon sine theta. Clear, ये हो गया। देखिए वन माइनस साइन थीटा, यहाँ पर ये होता है cos square theta, one plus sine square theta, ठीक, ये हो गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और one minus sine square theta होता है कॉस स्क्वायर थीटा, और नीचे जो होगा वो रहेगा आपका साइन स्क्वायर थीटा। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। कॉस अपॉन साइन क्या होता है भैया, कॉट होता है, कॉस अपॉन साइन कॉट होता है। तो देखें यहाँ पर हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा और one plus sine square theta यानी थीटा। ओके, देखें जब ये कॉट है तो इसका मल्टीप्लाई यहाँ करूँगा तो कॉट हो जाएगा, Cot square theta plus, जब मैं इसका मल्टीप्लाई इसके साथ करूंगा तो इसके डिनोमिनेटर में कॉस अपॉन साइन होता है, तो यहाँ केवल कॉस रहेगा, साइन कैंसिल आउट हो जाएगा, कॉस स्क्वायर, ये रहेगा आपका आंसर, यानी कि आर एच एस आपकी यही रहेगी और यही आपका क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन देखें, one plus cot square theta, one plus cot square theta होता है कोसेक स्क्वायर थीटा, ये मैं आपको भी बता चुका हूँ। अगर नहीं हो पाए इस तरीके से, आपको आइडेंटिटी याद नहीं हो तो ये समझ लीजिएगा कि कॉट क्या होता है, कॉस अपॉन साइन। तो यहाँ पर देखेंगे कॉस अपॉन साइन होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा sine square theta, sine square theta plus यहाँ पर हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन में जो आएगा वो रहेगा साइन स्क्वायर थीटा। क्लियर, ये ब्रैकेट क्लोज, यानी ब्रैकेट को एक्सपेंड कर दिया है। यहाँ रहेगा आपका sine theta upon cos theta, यहाँ रहेगा आपका sine theta upon cos theta, यहाँ पर हो जाएगा one upon cos square theta, यानी कि मैंने इसे साइन अपॉन कॉस में तोड़ लिया पूरा। ठीक, तो यहाँ पर देखिए साइन से साइन को कैंसिल आउट कर दूंगा मैं, यहाँ से साइन से साइन को कैंसिल आउट कर दूंगा, ये वाला पार्ट इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये वाला पार्ट इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो देखेंगे आप यहाँ पर आपको आएगा कॉस थीटा, यहाँ पर हो जाएगा sine square theta plus cos square theta. Okay, ये वाली बात हो जाएगी। और डिनोमिनेटर में जो आएगा वो आएगा कॉस थीटा, डिनोमिनेटर में आएगा वो आएगा आपका कॉस थीटा। विशेष करके देख लीजिएगा, विशेष करके आप ये देखिएगा कि कॉट लाना है हमें यहाँ पर, क्या लाना है, कॉट। तो यहाँ पर साइन आना चाहिए भाई, देख लेते हैं एक बार। कॉट जो होता है कॉस अपॉन साइन होता है, कॉस अपॉन साइन होता है, साइन स्क्वायर यहाँ पर होगा, sine square plus cos square upon ये हो जाएगा, यहाँ पर आएगा साइन थीटा ओनली। तो साइन से साइन एक सिंगल साइन बचेगा भाई, यहाँ पर सिंगल साइन बचेगा, सिंगल साइन बचेगा, तो यहाँ पर साइन थीटा और आएगा, यहाँ पर साइन थीटा और आएगा, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। ओके, इससे कैंसिल आउट होगा, साइन बचेगा, ये होता है वन, क्या होता है वन। और यहाँ पर आपको ये कॉस जो डबल है, यहाँ पर जो कॉस जो जो डबल है वहाँ पर एक सिंगल कॉस बचेगा, तो ये बचेगा आपका क्या, cos theta upon sine theta into one, तो आपका रहेगा कॉट थीटा। क्लियर, कोई डाउट हो तो मुझे बता दीजिएगा। नेक्स्ट चलता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास सेक, तो सेक को लिख सकता हूँ one upon cos plus cos को कॉस लिखेंगे, कॉस थीटा। ओके, यहाँ पर लिख सकता हूँ वन अपॉन कॉस, और यहाँ पर लिखेंगे कॉस थीटा। एक्सपेंड करेंगे one plus cos square theta upon cos theta. Okay, यहाँ पर लिखेंगे one minus one minus cos square theta upon cos theta. Okay, ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा। तो one plus cos square theta upon sine square theta upon cos square theta. Okay, ये होता है टेन थीटा। तो one plus cos square theta और यहाँ पर टेन स्क्वायर थीटा, जब टेन का मल्टीप्लाई यहाँ पर करूँगा तो tan square theta plus sine square theta, that is answer. Okay, next question देख लेते हैं, question number eighteen. Question number eighteen क्या है, Sec theta है, सेक सेक को हम लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस, तो वन अपॉन कॉस का जैसे ही मल्टीप्लाई करूंगा तो वन अपॉन कॉस थीटा हो जाएगा कॉस ए, यहाँ पर हो जाएगा sine A upon cos A, okay, sine A upon cos A, एक ब्रैकेट के अंदर ये रहेगा, दूसरे ब्रैकेट के अंदर रहेगा one upon cos A plus sine A upon cos A, okay, ये वाली वैल्यू रहेगी। दोनों का एल सी एम लिया तो ये होगा कॉस ए और यहाँ पर होगा one minus sine A, okay, ये वाली बात हो जाएगी। जब यहाँ पर देखेंगे एल सी एम लेंगे तो कॉस ए और ये हो जाएगा one plus sine A, okay. जब दोनों का मल्टीप्लाई करूंगा तो one minus sine square A upon cos square A ये हो जाएगा और cos square A upon cos square A is equal to one हो जाएगा, ये आएगा आपका वन। तो ये क्वेश्चन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन ये रहेगा वन अपॉन साइन होता है ये, तो sine square one minus sine square A upon sine A, clear, ये हो जाएगा। जब मैं सेकंड पार्ट को देखूंगा सेक होता है तो ये हो जाएगा one minus cos square A, ये कॉस है, cos square A upon cos A, clear. यहाँ पर आप देख पाएंगे यहाँ पर हो जाएगा आपका, इसे साइन अपॉन कॉस में खोलिएगा, इसे कॉस अपॉन साइन में खोलेंगे तो एक्सपेंड करेंगे तो यहाँ तो हो जाएगा sine theta sine A cos A sine A cos A और यहाँ पर हो जाएगा sine square A plus cos square A, ये वाली बात हो जाएगी। जब मैं इनको देखूंगा ये हो जाएगा कॉस, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, तो जब ये cos square A into sine A, यहाँ पर हो जाएगा sine square A into cos cos A into में one upon sine A cos A, ये वाली बात हो जाएगी। एक साइन से ये वाला साइन कैंसिल, ये वाला कॉस से ये वाला कैंसिल, ये साइन से ये साइन, एक कॉस बचेगा, इससे ये कैंसिल आउट और एक साइन से एक ये वाला कैंसिल आउट, यानी ये पार्ट पूरा का कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वन आपका आंसर आएगा, one is the right answer R H S. देखें अब लास्ट क्वेश्चन है, ट्वेंटी क्वेश्चन है आपके सामने। ट्वेंटी क्वेश्चन में आपको बताया टेन है, यहाँ पर साइन है, टेन आपके सामने है, तो देखिए सिंपल सा फंडा आपको यहाँ पर ये करना है, इसे साइन स्क्वायर ए में रख लेना है, sine square upon sine square theta cos square theta, okay, minus sine square theta, ये हो जाएगा। अब आपको करना ये है कि इन दोनों को कॉमन ले लेना है, यानी कि साइन स्क्वायर थीटा कॉमन ले लेना है। यहाँ पर बचेगा क्या, one upon cos square theta minus one. जब ऐसी कंडीशन बनेगी तो आप क्या करेंगे, यहाँ से एल सी एम लेंगे one minus cos square theta, okay, theta upon cos square theta, clear. तो ये हो जाएगा आपका साइन स्क्वायर थीटा, तो ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा, तो यहाँ पर हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ये थीटा है भाई, थीटा है थीटा, तो ये हो गया sine square theta upon cos square theta, और ये तो टेन होता है भाई, क्या होता है साइन स्क्वायर थीटा, और ये हो गया टेन स्क्वायर थीटा। तो यही आपकी आर एच एस है। तो ये आपके QUESTIONS हुए, ये थे आपके top twenty most important questions जो कि आपके RDSHARMA की सिक्स पॉइंट फर्स्ट एक्सरसाइज के थे, जिन्हें हम आज हम सॉल्व कर चुके हैं।
आगे भी इस सीरीज़ को हम चलाते रहेंगे, यानी कि RDSHARMA की TRIGONOMETRY का FULL SOLUTION आपको यहाँ पर मिलेगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं यदि आपको हमारा सेशन अच्छा लगा हो तो, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हैं। Thank you for keep watching.